हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे Class 3rd की worksheet No 85B, जो कि 4 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट है और आज का सब्जेक्ट है बच्चों EVS। सबसे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखेंगे और यहाँ आप अपनी टीचर का नाम लिखेंगे। ठीक है बच्चों, तो चलिए इस वर्कशीट को शुरू करते हैं। नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं कि आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। प्यारे बच्चों, क्या आप जानते हैं कि जिस शहर में हम रहते हैं वह इतना मशहूर क्यों है? पूरे भारत में दिल्ली आकर्षण का केंद्र है। भारत की राजधानी होने के साथ-साथ हमारी दिल्ली अपनी विभिन्नताओं से सबको अपनी ओर आकर्षित करती है, जैसे कि यहाँ का खान-पान, बाजार, जीवन शैली, त्योहार इत्यादि। तो बच्चों, आपको ये जानकर बहुत खुश, खुशी होगी कि हम दिल्ली में रहते हैं और दिल्ली बहुत ज़्यादा फेमस है। बहुत सारे लोग दिल्ली में आते हैं, यहाँ मज़े करते हैं, यहाँ की बहुत सारी चीज़ों को पसंद करते हैं, जैसे कि यहाँ का खान पान, यहाँ का बाज़ार, यहाँ की जो जीवन शैली यानी लाइफस्टाइल है, यहाँ पे त्यौहार जो मनाए जाते हैं वो सभी बहुत सारे लोगों को पसंद आते हैं। तो आइए बच्चों, आज दिल्ली की सैर करते हैं और अपनी दिल्ली की विशेषताओं के बारे में जानते हैं। तो देखो, पहले प्रश्न में हमें क्या कह रखा है कि दिल्ली की खासियत को जानने के लिए आइए पढ़ते हैं गीता का दिल्ली दर्शन। तो चलिए हम भी समझते हैं इसमें क्या दे रखा है। गीता आज बहुत खुश है क्योंकि आज उसके मामा जी उसे दिल्ली दर्शन पर ले जा रहे हैं। सबसे पहले गीता ने अपना सफ़र मेट्रो से शुरू किया। मेट्रो में सफ़र करने में उसे बहुत मज़ा आया। मेट्रो को एक नदी के ऊपर से जाते देख गीता ने अपने मामा जी से पूछा, ये कौन सी नदी है? मामा जी ने उसे बताया कि इस नदी का नाम यमुना है। यानी गीता पूरी दिल्ली का दर्शन करने के लिए निकली और उसने यात्रा शुरू करी मेट्रो से। और जब वो मेट्रो से जा रही थी तभी उसने एक नदी देखी और उस नदी का नाम क्या है? यमुना नदी। ठीक है बच्चों, गीता ने दिल्ली दर्शन इंडिया गेट से शुरू किया, जहां उसने इंडिया गेट से लेकर राष्ट्रपति भवन तक का भ्रमण किया। यानी वो इंडिया गेट भी गई और वो राष्ट्रपति भवन भी गई। राष्ट्रपति भवन की बनावट देख वह दंग रह गई। दंग का मतलब होता है हैरान हो जाना। इंडिया गेट के पास चिल्ड्रन पार्क में उसने बहुत से झूलों पर मज़े किए। तो बच्चों, इंडिया गेट के पास ही एक पार्क है जिसको हम कहते हैं चिल्ड्रंस पार्क, और उसमें बच्चों को खेलने के लिए, झूलने के लिए बहुत सारे झूले बने हुए हैं।
उसके बाद वह मेट्रो से पुरानी दिल्ली गई। गीता ने वहाँ लाल किला देखा, शीशगंज गुरुद्वारा देखा और चांदनी चौक की मार्केट देखी, ठीक है, जहाँ पर सभी प्रकार का सामान और तरह तरह का लजीज खाना उपलब्ध था। फिर मामा जी उसको कुतुब मीनार दिखाने ले गए। जब गीता रात के समय कुतुब मीनार पहुंची तो उसकी आंखें वहां की जग जगमगाहट से चमक उठी, यानी वहाँ पे हर जगह लाइट लाइट थी, जिससे वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही थी। गीता को वह दृश्य बहुत पसंद आया। वहाँ से वह अपने मामा जी के घर आई और अपनी माँ को सभी बातें बहुत ही बड़ी उत्सुकता के साथ उसने बताई। तो बच्चों, आप अगर सोचो गीता की जगह आप होते और आपने मेट्रो में सफ़र किया होता, इंडिया गेट जाते, राष्ट्रपति भवन जाते, चिल्ड्रंस पार्क जाते, फिर लाल किला, शीशगंज का गुरुद्वारा, चांदनी चौक, इन सब जगह जब जाते आप मज़े करते, खाना खाते, घूमते फिरते, तो आपको भी अच्छा लगता। तो इस तरीके से गीता को भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगा इन सभी जगह को देखकर। अब देखो बच्चों, दूसरे प्रश्न में हमें ये कह रखा है कि गीता के दिल्ली दर्शन से संबंधित यहाँ पे कुछ प्रश्न दे रखे हैं और हमें इनका उत्तर अपनी कॉपी में लिखना है। जैसे कि पहला प्रश्न है, गीता ने दिल्ली दर्शन कहाँ से शुरू किया? तो सबसे पहले वो गई थी इंडिया गेट, तो हम आंसर लिख देंगे इंडिया गेट। दूसरा है, गीता को किस में सफ़र करके बहुत मज़ा आया? तो गीता को मेट्रो में सफ़र करके बहुत ज़्यादा मज़ा आया था। और तीसरा है कि गीता ने कौन सी नदी देखी? तो गीता ने देखी थी यमुना नदी। ठीक है बच्चों। फिर चौथा है कि गीता ने कौन कौन से स्मारक देखे? तो चलो मैं यहाँ पे निशान लगा देती हूँ, आप वो सारे स्मारक का नाम लिखेंगे। सबसे पहले वो गई थी आ, इंडिया गेट, उसके बाद वो गई राष्ट्रपति भवन, उसके बाद वो कहाँ गई थी? चिल्ड्रंस पार्क, यहाँ पे देखो लिखा हुआ है। उसके बाद वो गई थी पुरानी दिल्ली में कई सारी जगह जैसे कि लाल किला, शीशगंज का गुरुद्वारा और चांदनी चौक की मार्केट। ठीक है, तो इन सभी जगह वो गई थी, तो आप इन सब का नाम लिखेंगे। पहला है इंडिया गेट, दूसरा है राष्ट्रपति भवन, तीसरा है चिल्ड्रंस पार्क, चौथा है लाल किला, पांचवा है शीशगंज का गुरुद्वारा और छठा है चांदनी चौक की मार्केट। तो ये छह नाम आप लिख देंगे। ठीक है बच्चों। अब अगले प्रश्न में हमसे पूछा है कि आपको दिल्ली में कौन सी जगह पसंद है और क्यों? यानी दिल्ली में आप जहाँ भी घूमने गए हो उनमें से सबसे अच्छी जगह आपको कौन सी लगी है, आपकी फेवरेट जगह कौन सी है, उसका नाम आप यहाँ पे लिख देंगे। अब ये मैं तो बता नहीं सकती क्योंकि ये आपकी फेवरेट जगह है, तो इसका नाम आप ही लिखेंगे। ठीक है बच्चों।
चलो अब हम देखते हैं तीसरा प्रश्न, जिसमें हमसे ये कह रखा है कि बच्चों, दिल्ली में बहुत से प्रसिद्ध स्मारक हैं, उनमें से कुछ के चित्र नीचे दिए गए हैं। संकेत बॉक्स की सहायता से स्मारकों को पहचान कर क्रमानुसार अपनी कॉपी में लिखिए। तो देखिए, पहले नंबर पे जो स्मारक है ये है हुमायूं का मकबरा। क्या नाम है इसका? यहाँ पे हम लिख देते हैं हुमायूं का मकबरा। तो ये आ जाएगा पहले नंबर पे। दूसरे नंबर पे जो हमें स्मारक दिखा रखी है ये है जंतर मंतर। क्या है? ऊपर लिख देती हूँ मैं, जंतर मंतर। ठीक है बच्चों, तीसरे नंबर पे जो हमें स्मारक दिखा रखी है वो है कुतुब मीनार। यहाँ पे मैं लिख देती हूँ नीचे कुतुब, आगे आप लिख देंगे मीनार। ठीक है बच्चों, और चौथे नंबर पे जो हमें चित्र दे रखा है वो स्मारक है राजघाट। तो इसका नाम हम यहाँ पे लिख देते हैं राजघाट। ठीक है, और पांचवें नंबर पे जो स्मारक है उसका नाम है लोटस टेम्पल, यहाँ पे लिखा हुआ है। ठीक है, उसको हम ऐसे लिखेंगे लोटस टेम्पल, लोटस टेम्पल। ठीक है बच्चों, अब आपको एक एक्टिविटी करनी है कि दिल्ली की कोई भी एक जगह को जो आपको पसंद है उसके बारे में बताते हुए एक वीडियो बनाएं एवं अपने टीचर के साथ साझा कीजिए। तो आपको किसी भी एक जगह जो आपको पसंद है उसके बारे में आपको चार पांच लाइनें बोलनी है, बोलते वक्त वीडियो बनानी है और उस वीडियो को अपने टीचर के साथ शेयर करना है। ठीक है, अब आपके पेरेंट्स के लिए सुझाव है कि बच्चों से दिल्ली से जुड़े बदलावों के बारे में चर्चा करें एवं उपरोक्त गतिविधि को करने में बच्चों की सहायता कीजिए। तो बच्चों, आप अपने पेरेंट्स से ये बात करेंगे कि दिल्ली पहले कैसी थी और अब कैसी हो गई है, क्या-क्या बदलाव आए हैं। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी EVS की वर्कशीट। आई होप आपको ये वर्कशीट काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी होगी एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.